ओम सिरी गनेशाय नमदूस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार दिक्स वागत हैं दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तेईस अक्टूबर रविवार की रासी फल के बारे में कीह दिन मकर रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान देना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्विया पार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लो ये वीडियो पहुंच सके चड़ी दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज विध्यार्तियों को इंटर्व्यू वेक केरियर सम्मंदि परिक्षाओं में सपलता मिलने की पूरी संभावना हैं इसलिए अपनी पढ़ाई के प्रती एकाग रिचित रहें आपकी संतुलित दिन्चरिया की वज़े से अधिक्तर काम आज समय पर पूरे होते जाएंगे साथी साथ दोस्तो किसी धार्मिक प्रवर्ति के विक्ति से आज आपकी मुलाकात आपकी विचारधारा में शकार अत्मक परिवर्तन लएगी तथा जीवन से जुड़े प्रते कारे को करने का बहतरी नजरिया आज आपको प्राप्थ होगा आर्ठिक इस्तिती भी आज के प्रती आप मेहनत कर रहे थे आज उसके सुब परिणाम उमीद से जादा आपको प्राप्थ होंगे धार्मिक कारों के प्रती आज आपका रुजहान बढ़ेगा पिछले कुछ समय से जिन कामों में रुकावट आ रही थी वे आज बहुती सहज और आसान तरीके से हल हो जाएंगे वस्त्र आबूशन जैसी खरीदारी में भी आज समय व्यतित होगा समय आपके पक्ष में हैं इसका सम्मान करें किसी सुब समाचार के मिलने से घर परिवार में आज खुसी का माहौल रहेगा आपकी महनत वे परिश्रम से कोई महत्पूर्ण कर रहे आज संपन हो प्रितिष्ठा को दुबारा हासिल करवाएगा जिससे आपके आत्म विश्वास में वरत दी होगी घर में कोई धार्मिक आयोजन भी आज संपन होगा दोस्तों आज का दिन आपके लिए बहुती अच्छा दिन सिद्ध होगा दोस्तों आज आपको नहीं नहीं सफलता हैं म अपना समय व्यर्थ ना करें अपनी शाररिक उर्जा को बना कर रखें आलास्वे मनोरंजन में समय व्यतित करने की वज़े से बंते कामों में रुकावट आ सकती हैं अपने महत्वपूर्ण दस्तावेज समाल कर रखें कोई इनका गलत इस्तमाल भी कर सकता है और इसकी अधिक ध्यान ना देकर यथार्थ पर विश्वास करें परंतु ध्यान रहे कि किसी भी कारे को करने से पहले उसके अच्छे बुरे पहलों पर आप विचार अती अवश्चा करें क्योंकि कुछ गलत होने की भी संभावना लग रही है साथि साथ आज अधिक तर समय घर से बाहर व्यतित करना पड़ सकता है परंतु सफलता प्राप्त करने के लिए मर्यादाओं का ध्यान रखना आपके लिए आवश्चक है कोई भी अनुचित कार रहे और आपका करोध पूर्ण वहवार आपकी योजनाओं को डग मगा सकता है साफदान रहें दोस्तो दूसरों के सुजावों पर गंभीरता से विचार करें तता फिजूर खर्ची से बचें अचानक ही किसी प्रकार के महत्वपूर्ण खर्चे सामने आ सकते हैं साथ साथ किसी निकट संबंदी से भी मतवेद होनी की आज पूरी संभवना हैं साफदा प्रेम संबंदों के लिए आज का दिन बहुती आपके अनुकूल हैं परिवारिक गति विद्यो में आपका शयोग और समर्पन वातावरण को और भी अधिक खुस नुमा बनाएगा तथा आप से संबंदों में और अधिक नजदी कियाएंगी पति-पतिनी के संबंदों मे मधूरता रहेगी किसी भी महत्वपूर्ण कारे में अपने जीवन साती की आपसला हवस्च चले आज का दिन आपके प्रेम संबंदों को मजबूत बनाने के लिए एक बहुती अच्छा दिन शाबित होने वाला है दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वैवशाय केरियर क कैसा रहने वाला है दोस्तों आज ग्रह इस्तितियां आपके पक्ष में हैं कुछ अच्छे कारे आपके सफल होंगे तथा तरक्की के उचित अवसर आपको प्राप्त होंगे नोकरी पेशा व्यक्ति अपने कारे को बहुत अधिक ध्यान पूर्वक करें कोई गल्ती होने की आज समभाव ना है दोस्तों देनिक आय में व्रत्ति होगी आयात नियात सम्दित कारों में अधिक ध्यान केंद्दित करें कोई बड़ा अनुबंद मिलने की आज समभाव ना है नोकरी पेशा व्यक्ति को अपना टार्गेट उरा करने से तरक्की मिल सकती हैं आज कुछ न बन रहे हैं अथे समय का आप भरपूर सद्यूप्यों करें दोस्तों वैवसाई गतिविदियां आज सुचारू रूप से चलती रहेंगी परंतु नोकरी पेशा वाले व्यक्तियों को अपने कारों के पिरती थोड़ा साफधान रहने की वियाव सकता है अन्यता अधिकारी व होगी परंतु किसी भी प्रकार के अनुचित कारों को करने से आपको बचना होगा दोस्तों प्रॉपर्टी से सम्मधित कारों में पेपर वर्क पर आप अधिक ध्यान दें जरासी साबधानी आपको किसी बहुत बड़ी मुसीवत से बचा सकती है नोकरी पेशा व्यक्तियो उसे बॉस्वे अधिकारी वर्ग आज प्रसन रहेंगे प्रमोशन मिलने के भी आज योग बन रहे हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तों आज गिरने से या वाहन आदी से चोट लगनी की संभावना बन सकती है इसलिए आज आज आप अत्यादिक साफधानी बरते हैं वैसे आज आज आपका स्वास्त बहुत यह अच्छा रहेगा साथ-शाथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात के लेते हैं आज आज आपके लिए पुल डालकर भगवान शुरदेव को अर्द दें और साती सात जल चड़ाते समय आप मनीमन भगवान शुरदेव के मंत्रों का जाप मनीमन अवश्य करते रहें और साती सात अपनी मनों काम नहीं मांगें जैद दोस्तों ऐसा करने मात्र से ही भगवान शुरदेव बहुत जल फलो की प्राप्ति होंगी और आपके समस्त्र कार रहें भगवान शुरदेव के आसिरवाद से बहुत यासानी से बनने लगेंगे दोस्तो भगवान शुरदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै शुरदेव अवस्च लिखें और व नवाद